आज के वीडियो में pm Kisan
yojana का पैसा कैसे चेक करेंगे, पूरा प्रोसेस हम मोबाइल से बताने वाले हैं। तो हमारे इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लीजिएगा, आप भी सीख जाएंगे pm kisan yojana का पैसा कैसे चेक करते हैं। तो उसको चेक करने के लिए आपके मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र दिया है तो उसको ओपन कर लेना है। तो सिंपली हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। क्रोम ब्राउज़र यहाँ से देखिए आ गया है, ओपन करते हैं। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च में सर्च करना है pm kisan yojana. जैसे यहाँ पे सर्च कीजिएगा पीएम, pm kisan yojana, ठीक है, pm kisan yojana लिखकर सर्च करेंगे तो जो यहाँ पे पहला वेबसाइट आ रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है सिंपली। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कोने पे थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे लिखा है डेस्कटॉप साइज, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत छोटा-छोटा चीज़ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो हम अपने मोबाइल को रूट कर लेते हैं, यानी टेढ़ा कर लेते हैं। उसके बाद में जूम करके आपको बड़ा-बड़ा दिखाई देगा, ठीक है। तो मैं टेढ़ा कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारा मोबाइल टेढ़ा हो चुका है और यहाँ से इसको कट करते हैं। कट करने के बाद में आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए your status लिखा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है, इस वाले पे। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में आपको ये ओपन होगा, तो हम ओपन होने देते हैं। ओपन हो गया है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, ठीक है। तो आपके पास तो रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं होगा तो उसको निकालना पड़ेगा। उसको निकालने के लिए कहाँ क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे देखिए लिखा है रजिस्ट्रेशन नंबर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। आपको मोबाइल नंबर या आधार से आप निकाल सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। तो हम आधार नंबर से निकालते हैं। तो यहाँ पे आधार वाले पे टिक मार्क कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे नीचे हम आधार नंबर डालेंगे यहाँ पे। तो आप अपना आधार नंबर डाल लीजिए, मैं डाल देता हूँ। डालने के बाद में यहाँ पे जो कैप्चर लिखा है वो कैप्चर को यहाँ पे फिल कर देना है। तो मैं कैप्चर को डाल लेता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए हम कैप्चर भी फिल कर लिए हैं। कैप्चर फिल करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कैप्चर फिल कर लिया हूँ। कैप्चर फिल करने के बाद में यहाँ पे गेट जहाँ लिखा है आपको इस वाले पे क्लिक कर देना है सिंपली। तो इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे जो आधार कार्ड में लिंक है नंबर, उस पर एक मैसेज गया होगा। तो यहाँ पे ओटीपी, मोबाइल ओटीपी डालने का बोलेगा, ठीक है। तो हम बिना ओटीपी का भी रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो लिखा है गेट डिटेल, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको नीचे करना है। नीचे करने के बाद में यहाँ पे आपको देखिए आपका नाम यहाँ पे देगा और यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर देगा, ठीक है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको बार-बार नहीं निकालना है, ठीक है। इसको एक बार निकाल लीजिए यहाँ से और निकालने के बाद में इसको कहीं अच्छे तरीके से लिख दीजिए, ठीक है। लिखने के बाद में यहाँ से हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद में हम यहाँ से बैक आएंगे, ठीक है। तो सिंपली हम बैक आते हैं।
और बैक आने के बाद में यहाँ से हम बैक आते हैं, पूरा होम पेज पे चलते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ से होम पेज पे आ गए हैं। आने के बाद में सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे आपको your status पे फिर से क्लिक कर देना है, ठीक है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में आपको नीचे स्क्रॉल करना है और जो रजिस्ट्रेशन नंबर आप निकाले थे उसको यहाँ पे डाल लेना है, ठीक है। तो मैं डाल लेता हूँ। डालने के बाद में यहाँ से फिर से जो कैप्चर दिया है आपको इस पर इसको यहाँ पे फिलअप करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम फिलअप कर देते हैं, यहाँ पे कैप्चर डाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम कैप्चर को फिलअप कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम कैप्चर भी फिलअप कर लिए हैं, ठीक है। कैप्चर फिलअप करने के बाद में यहाँ पे गेट ओटीपी पे आपको सेंड मतलब क्लिक कर देना है, ठीक है। तो सिंपली हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे इनवैलिड कैप्चर बोल रहा है, ठीक है। मैं गलत कैप्चर टाइप कर दिया हूँ, ठीक है। तो फिर से मैं सही कैप्चर टाइप करता हूँ। इसी तरह आपसे भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद में यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, और यहाँ से जो कैप्चर आया है इसको डिलीट करके फिर से हम टाइप करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से इसको कैंसिल करते हैं। कैंसिल करने के बाद में हम फिर से यहाँ से टाइप करते हैं, ठीक है। तो देखिए हम फिर से टाइप कर लिए हैं। टाइप करने के बाद में यहाँ पर गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, ठीक है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ से क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो जो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपका लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे ओटीपी को फिलअप कर देते हैं, हमारे मोबाइल में आ चुका है ओटीपी, ठीक है। तो यहाँ से ओटीपी को हम डाल लेते हैं। तो ओटीपी डालने के बाद में यहाँ पे गेट डेटा पे आपको क्लिक कर देना है सिंपली। तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपका पूरा फुल डिटेल आ जाएगा, किस वजह से आपका पैसा आया है या नहीं आया है, फुल फुल डिटेल आपको यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। तो हम उस पर क्लिक कर दिए हैं और देखते हैं कि ये लोड हो रहा है। तो हम देखते हैं कितना समय लेता है, ठीक है। थोड़ा मेरा नेट स्लो है, इसी के वजह से ये स्लो काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारा ओपन हो चुका है और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका कुछ पर्सनल डिटेल दिखाएगा, जो कि सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा, उसके बाद में किस डेट को इसमें रजिस्ट्रेशन आप करवाए हैं वो डेट दिखाई देगा, उसके बाद में आपका नाम दिखाई देगा, उसके बाद में आपका फादर का नाम दिखाई देगा, उसके बाद में आपका एड्रेस दिखाई देगा, उसके बाद में आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा, ठीक है। तो ये तो खैर खैर आपका पर्सनल डिटेल हो गया। उसके बाद में हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपका दिखाई देगा कि आपका स्टेटस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ग्रीन टिक लगा है, इसका मतलब मेरा स्टेटस पूरा सक्सेसफुल सही है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जो यहाँ पे जो परमानेंट फेल लिखा है, यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन जो लिखा है फेल, यहाँ पे अगर आपका पैसा नहीं आता है तो किस वजह से नहीं आता है वो यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। आपका पैसा अगर नहीं आता है तो यहाँ पे उसका रीज़न बता दिया जाएगा कि किस वजह से आपका पैसा नहीं आता है, ठीक है। और कुछ पर्सनल डिटेल डिटेल यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो इससे कोई मतलब नहीं है और यहाँ पे आपको पूरा फुल जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि कितना पेमेंट आपको कितने बार मिला है, ठीक है।
तो आपको पूरा फुल जानकारी इस वीडियो में मिल गया कि किस तरह हम कि pm kisan yojana का पैसा चेक करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हमारे इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।